OnePlus ACE 5 और S5 Pro का स्पेसिफिकेशन लीक हो चुका है। हालांकि जो इन डेप्थ स्पेसिफिकेशन होती है वो अभी नहीं आया है, बट जो मोटा मोटा स्पेसिफिकेशन होता है वो आ चुका है। बट इस वाले वीडियो में मैं केवल OnePlus ACE 5 के बारे में ही बताऊंगा, क्योंकि ये फ़ोन इंडिया में भी देखने के लिए मिलेगा, वो भी OnePlus 13R के नाम से। और आप लोगों को भी पता है ये फ़ोन काफ़ी अच्छा प्राइस पर मिलता है, काफ़ी अच्छा हार्डवेयर के साथ, मतलब आप इसको फ्लैगशिप किलर भी बोल सकते हो। अभी तक इसका कोई रेंडर इमेज वगैरह नहीं आया है तो इसके लुक और डिज़ाइन के बारे में कुछ बोला नहीं जा सकता, लेकिन इस तरीके से न्यूज़ आ रही है कि इसका जो लुक और डिज़ाइन होगा ना वो OnePlus 13 की तरह ही होगा। तो काफ़ी हद तक हम लोग दिमाग में सोच सकते हैं कि इसका डिज़ाइन किस तरीके से होने वाला है, तो इसी तरीके से कुछ होगा। बट ये OnePlus 13 का इमेज है, तो इसी को देख के हम लोगों को संतुष्ट होना होगा, क्योंकि इसका कोई इमेज नहीं आया ना। और इस तरीके से न्यूज़ आ रही है कि ये सिरेमिक बॉडी के साथ आएगा, मतलब आप इसको पटक भी दोगे ज़मीन में तो जल्दी नहीं फूटेगा, लेकिन जानबूझ के मत पटकना कि इसमें सिरेमिक बॉडी है, वरना टूट जाएगा तो फिर दिक्कत हो सकती है ना यार। इसके अलावा ये फ़ोन मेटल फ्रेम के साथ आएगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर होगा, आईआर ब्लास्टर भी होगा और OnePlus में जो अलर्ट स्लाइडर होता है वो भी इसमें होगा। लेकिन शायद इस फ़ोन में प्रॉपर आईपी रेटिंग नहीं मिलेगी, यानी ये फ़ोन पूरी तरीके से वाटरप्रूफ नहीं होगा। डिस्प्ले के बारे में अगर बात करें तो इस तरीके से बोला जा रहा है कि इसमें BOE का X2 डिस्प्ले ही मिलेगा, लेकिन OnePlus 13 की तरह नहीं होगा, ये पूरी तरीके से फ्लैट डिस्प्ले होगा। 6.78 इंच का होगा जो कि 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ आएगा और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी मिलेगा और LTPO टेक्नोलॉजी के साथ भी आएगा। लेकिन अभी तक इसके डिस्प्ले प्रोटेक्शन के बारे में या फिर कितना नीट्स का पीक ब्राइटनेस वगैरह होगा वो पता नहीं चला है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर तो मिलेगा ही, लेकिन शायद ऑप्टिकल वाला होगा। अगर इसके प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसमें पिछला साल का स्नैपड्रैगन का फ्लैगशिप स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 मिलेगा। एंड्रॉयड 15 के साथ ही ये फ़ोन आएगा, L P D D R five X RAM और U F S four point zero storage type definitely देखने के लिए मिलेगा। लेकिन OnePlus 13 की तरह इसको सॉफ्टवेयर अपडेट से फोर पॉइंट वन में अपग्रेड किया जा सकेगा या फिर नहीं किया जा सकेगा वो तो मुझे नहीं पता यार, या फिर नहीं भी हो सकता है शायद। इसका कैमरा स्पेसिफिकेशन भी आ चुका है। इसके रियर में तीन कैमरा का सेटअप होगा, लेकिन सिर्फ एक ही यूज़फुल होगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलेगा, फिर 8 मेगापिक्सल का और एक 2 मेगापिक्सल का। इस तरीके से न्यूज़ आ रही है। 8 मेगापिक्सल का आप थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा यूज़फुल हो सकता है, लेकिन जो 2 मेगापिक्सल का होगा उसको मैं यूजलेस ही बोलूँगा। और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का मिल सकता है। ऑब्वियसली इसके रियर कैमरा से फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन इसका फ्रंट कैमरा से शायद 1080p का ही ऑप्शन मिले। इस न्यूज़ के हिसाब से इसका कैमरा थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लग रहा है, लेकिन जब एक्चुअल फ़ोन आए तो अपग्रेड होकर आए ना, तो थोड़ा सा मज़ा आ जाएगा, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। लेकिन दोस्तों इसका बैटरी डिपार्टमेंट पूरी तरह से आपको खुश करने वाला है, क्योंकि इस तरीके से न्यूज़ आ रही है कि इसमें 6000 प्लस एम एच का बैटरी मिल सकता है, यानी इकसठ सौ, बासठ सौ या फिर तिरसठ सौ एम एच का इसमें बैटरी हो सकता है। और इसका चार्जिंग स्पीड भी सॉलिड होगा 100 वाट का, लेकिन वायरलेस चार्जिंग इसमें नहीं होगा। प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो इसका प्राइस शायद 40 से पचास हज़ार के बीच में हो सकता है और डिस्काउंट में ये और भी ज़्यादा कम में मिलेगा। और लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो ये फ़ोन शायद नवंबर या फिर दिसंबर में ही चाइना में लॉन्च हो जाए और उसके बाद 2025 के शुरुआत में ये दूसरे मार्केट में OnePlus 13R के नाम से लॉन्च हो जाए। तो बस यार यही था आज का वीडियो, और आपको इस फ़ोन के बारे में क्या लगता है नीचे कमेंट करके बता देना। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए दो, और हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो मिलते हैं। बाय।